अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. मैं हूं जहां आरा, उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ मुहर्रम स्पेशल पर बनने वाली Warqi Chonge की रेसिपी लेकर आई हूँ। बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही खस्ता chonge बनकर तैयार होते हैं। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फर्स्ट टाइम भी अगर मेरी रेसिपी को फॉलो करके बनाएंगे, बिल्कुल इसी तरह से आपका क्रिस्पी chonge बनकर तैयार होंगे। बहुत ही मज़ेदार का लगता है खाने में, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आज की क्रिस्पी chonge की रेसिपी आप लोगों को पसंद आती है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइएगा। तो चलिए मज़ेदार की क्रिस्पी chonge की रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। Warqi Chonge बनाने के लिए सबसे पहले हम Warqi Puri बना लेंगे। उसके लिए हमें आटा लगा लेना है। यहाँ पर मैंने 2 cup ले लिया है मैदा, इसी कटोरी का इस्तेमाल करूँगी मेज़रमेंट के लिए। एक चुटकी हमें नमक डाल देना है। अब मैं यहाँ पर 2 से 3 चम्मच ले लेती हूँ Desi ghee. इसे हम हल्का सा गर्म कर लेंगे, यानी हम इसे पिघला लेंगे। तो यहाँ पर देखिए घी को मैंने इस तरह से पिघला लिया है। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ मैदे पर। सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। 2 cup मैंने मैदा लिया है, एक चुटकी नमक और 2 से 3 चम्मच Desi ghee. सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और आटा गूंदने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है थोड़ा सा हल्का गुनगुना पानी। तो यहाँ पर मैं थोड़ा थोड़ा करते हुए पानी डालूंगी और बिल्कुल सॉफ्ट डो तैयार कर लूँगी। जिस तरह से हम पूरी के लिए आटा लगाते हैं, बिल्कुल उसी तरह से हम इसे गूंद लेंगे। बहुत ही मज़ेदार का Warqi Chonge बनकर तैयार होंगे। इस रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखते रहिए। तो यहाँ पर देखिए मैंने आटे को अच्छी तरह से गूंद लिया है, सॉफ्ट है। अब मैं इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ दूंगी। तो यहाँ पर जो है ना, मैं इस बोल को ढक देती हूँ और 10 मिनट के लिए मैं इसे रेस्ट पर छोड़ दूंगी। 10 मिनट के बाद देखिएगा और भी हमारा आटा जो है बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा। शुगर सिरप बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है 1 cup चीनी, वही कटोरी का इस्तेमाल की हूँ। अब हमें उसी कटोरी के हिसाब से पानी डाल देना है। एक कटोरी, एक कटोरी चीनी, एक कटोरी पानी। जितना चीनी उतना पानी आपको लेना है। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ 2 छोटी इलायची, जिसका मैंने मुँह खोल लिया है। अब हम स्टोव के हाई फ्लेम पर चीनी को अच्छी तरह से घुलने के लिए, पकने के लिए छोड़ देंगे, यानी चीनी को हम अच्छी तरह से डिज़ोल्व कर लेंगे पानी में। जैसे हल्का सा चिपचिपापन आएगा तब हमें स्टोव को ऑफ कर लेना है। इसी दरमियान मैं यहाँ पर थोड़ा सा डाल देती हूँ केसर के धागे, इससे कलर भी अच्छा आएगा और फ्लेवर भी अच्छा आएगा। तो यहाँ पर जो है ना, हमारा शुगर सिरप बिल्कुल बनकर तैयार है। शुगर जो है, चीनी अच्छी तरह से डिज़ोल्व हो चुका है और हल्का हल्का सा चिपचिपापन भी हाथ में लग रहा है। तो चलिए अब मैं स्टोव को ऑफ कर लेती हूँ। तो इसे मैं साइड कर लेती हूँ। और यहाँ पर 10 मिनट हो चुका है और हमारा आटा देखिए कितना सॉफ्ट हो चुका है Warqi Puri बनने के लिए। अब हमें क्या करना है, इसे और 2 मिनट के लिए अच्छी तरह से मसलते हुए चिकना गूंद लेना है। अब हमें क्या करना है, इसका गोला तैयार कर लेना है। मैं सबसे पहले रोटी बनाऊंगी, तो उसके हिसाब से मैं यहाँ पर गोला तैयार कर लेती हूँ। तो आप चाहें तो हाथ से तोड़कर भी गोला बना सकते हैं। तो चलिए सभी गोले को मैं क्या करूँगी, बोल पर रख लेती हूँ। Warqi Puri बनाने के लिए हमें एक पेस्ट करना है। एक कटोरी में मैं 2 चम्मच डाल देती हूँ मैदा और साथ ही हमें यहाँ पर 1 चम्मच डाल देना है Desi ghee.
मैदा और Desi ghee को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। घर का बनाया हुआ Desi ghee है, अगर आपने इसकी रेसिपी नहीं देखी है तो ज़रूर देखिए, मैं लिंक डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर। बहुत ही खुशबूदार Desi ghee बनकर तैयार होता है। तो यहाँ पर देखिए हमारा पेस्ट बिल्कुल बनकर तैयार है घी और मैदे का। तो इसे मैं साइड कर लेती हूँ। और यहाँ पर जो है ना मैं एक एक गोले लूँगी और बिल्कुल हमें रोटी के शकल में इसे बेल लेना है। हल्का हल्का सा हम मैदा छिड़केंगे और इसे हम बिल्कुल रोटी के शकल में इस तरह से बेल लेंगे। जितना भी मैंने गोले बनाकर रखा हुआ है सभी गोले को हम इस तरह से रोटी के शकल में इसे बेल लेंगे। उसके बाद हम पूरी बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से आपको ज़्यादा पतला या फिर ज़्यादा मोटा नहीं रखना है। इस तरह से मीडियम साइज़ का आपको रोटी जिस तरह से घर पर बनाते हैं बिल्कुल उसी तरह से आपको सभी रोटी बनाकर पहले तैयार कर लेना है। यहाँ पर मैंने सभी रोटी बनाकर तैयार कर लिया है। सबसे पहले मैं एक रोटी के ऊपर इस तरह से पेस्ट ऐड कर देती हूँ, लगा लूँगी। चारों तरफ हम अच्छी तरह से स्प्रेड कर लेंगे। मैदा और Desi ghee का हमने जो पेस्ट बना कर रखा हुआ है उसके ऊपर और एक रोटी रखूँगी। इसी तरह से हम एक लेयर बना लेंगे। जितना भी हमने रोटी बनाकर तैयार किया है इस तरह से एक एक रोटी के ऊपर मैं इस तरह से मैदा और घी का पेस्ट लगाऊंगी और एक एक रोटी उसके ऊपर रखते जाऊंगी। तो सबसे आखिर में हमें क्या करना है, इस तरह से रोटी सभी को एक साथ कर लेंगे, हाथ से फैला लेंगे। फिर उसके बाद हमें इस तरह से रोल कर लेना है। इस तरह से हमें रोल कर लेना है। अब मैं इसे कट कर लूँगी। तो जितने बड़े साइज़ का आपको पूरी बनाना है बिल्कुल उसी तरह से आपको इसे कट कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए, और इसे कट करने का तरीका देखिए, आगे पीछे करते हुए नाइफ़ को आपको चलाना है और इस तरह से आपको कट कर लेना है। अगर हम एक साथ इसे दबाकर नाइफ़ में कट करेंगे तो इस तरह से इसका जो लेयर है नहीं आएगा। अब हमें क्या करना है, इस तरह से पहले हाथ से थोड़ा सा फैला लेना है और सभी गोले को मैं ट्रांसफ़र कर लेती हूँ बोल पर और इसे हम बेलेंगे। आप चाहें तो बिना बेले भी हाथ से थोड़ा सा फैला कर भी इसे फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे हाथ से थोड़ा सा इस तरह से फैलाऊंगी और हल्का सा मैं इसे बेलन से बेल लूँगी इस तरह से। जितने बड़ा साइज़ का आपको पूरी बनाना है आप इस तरह से हल्का हाथ से दबाकर और बेलन से बेलकर तैयार कर लें। सभी पूरी को मैं इस तरह से पहले बेलकर तैयार कर लूँगी, उसके बाद मैं इसे फ्राई करूँगी और उसके बाद हमारा जो Warqi Puri है बिल्कुल बनकर तैयार हो जाएगा chonge बनने के लिए। पूरी को तलने के लिए मैं मीडियम लो फ्लेम पर तेल को अच्छी तरह से गर्म कर ली हूँ। एक एक करते हुए पूरी ऐड कर देती हूँ। कढ़ाई पर जितना स्पेस हो उतना ही पूरी ऐड करें। स्टोव के लो फ्लेम पर पूरी को उलट पुलट करते हुए हमें फ्राई कर लेना है जब तक इसका कलर बिल्कुल गोल्डन कलर ना आ जाए। तो उसके बाद हमें तेल से छान कर इसे निकाल देना है। तो यहाँ पर देखिए हमारा पूरी बिल्कुल बनकर तैयार है। इसे मैं और दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पर उलट पुलट करते हुए फ्राई कर लूँगी। उसके बाद मैं इसे तेल से छान कर निकाल दूँगी। तो लीजिए फ्रेंड्स, माशाल्लाह से हमारा Warqi Puri बिल्कुल बनकर तैयार है। बहुत ही खस्ता, बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होता है। आप इसे किसी भी सालन के साथ खा सकते हैं। इसी तरह से सभी पूरी को मैं फ्राई कर लूँगी। तो यहाँ पर हमारा Warqi Puri बिल्कुल बनकर तैयार है chonge बनने के लिए। तो आवाज़ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कितना खस्ता बनकर तैयार हुआ है।
Warqi Chonge बनाने के लिए सबसे पहले शुगर सिरप को हम हल्का सा गर्म कर लेंगे। उसके बाद हम एक पूरी को इसमें डिप करेंगे, छः से सात सेकंड के लिए हमें छोड़ देना है। उसके बाद पूरी को हम शुगर सिरप से बाहर निकाल लेंगे। इसी तरह से सभी पूरी को हम शुगर सिरप में डिप कर लेंगे छः से सात सेकंड के लिए। उसके बाद हमारा जो Warqi Chonge है बिल्कुल बनकर तैयार हो जाएगा। आप चाहें तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं। अगर आपको इसे थोड़ा सा गार्निश करना है तो उसे भी मैं दिखा देती हूँ किस तरह से आपको इसे सजा कर सर्व करना है। तो यहाँ पर हमारा Warqi Chonge बिल्कुल बनकर तैयार है। बहुत ही खस्ता, बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होता है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए इसे हम प्लेटिंग कर लेते हैं। बहुत ही मज़ेदार का Warqi Chonge बनकर तैयार होते हैं। आप इसे मुहर्रम पर बनाकर तैयार कर सकते हैं या फिर किसी भी फेस्टिवल में, किसी भी ओकेज़न पर आप इसे बना सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार का मिठाई बनकर आपका तैयार होगा। इसे सर्व करने के पहले इसके ऊपर थोड़ा सा पिस्ता बारीक काट कर डाल दें और नारियल कद्दूकस करके यहाँ पर डाल दें। देखने में बहुत ही खूबसूरत लगेगा और खाने में भी मज़ेदार का लगेगा। तो चलिए मैं इसे तोड़ के दिखा देती हूँ कितना एक खस्ता, कितना क्रिस्पी बनकर तैयार हुआ है। आप देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं और आवाज़ सुनकर भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कितना मज़ेदार का बनकर तैयार हुआ है, कितना क्रिस्पी। परफेक्ट मेजरमेंट के साथ Warqi Chonge की रेसिपी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है। अगर आपने इससे पहले कभी नहीं ट्राई किया है, मेरी रेसिपी को फॉलो करके देखिए, परफेक्ट आपका Warqi Chonge बनकर तैयार होंगे। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Warqi Chonge की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइएगा। साथ में बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिए, उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर सबसे पहले पहुंचेगी, आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।